Hi guys, welcome to Q-TECH भाई, कैसे हैं आप लोग? हाई सब बढ़िया होंगे, जबरदस्त होंगे और अपने स्वस्थ होंगे। तो ये अभी आपका नोटिफिकेशन आपका फाइनली पूरा आ चुका है और मैंने आपसे वादा किया था कि भाई जब आपका ऑफिशियल पूरा नोटिफिकेशन आ जाएगा टेक्नीशियन ग्रेड वन का, जो कि सिग्नल पोस्ट आपकी न्यू इस बार इंट्रोड्यूस की गई है, तो पूरा डिटेल वीडियो आपका आएगा, ठीक है। तो पूरा डिटेल वीडियो आप देखिएगा जरूर, क्योंकि इसमें आपके जितने भी डाउट्स हैं सब कुछ क्लियर हो जाएंगे कि आपका एलिजिबिलिटी क्या है, एज क्या है, सिलेबस क्या है आपका, कैसे आपको तैयारी करनी है, सेल्फ स्टडी करेंगे तो आपको कैसे करनी है, अगर पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो पेड कोर्स भी, सब कुछ यहाँ पर आपको दिया जाएगा, ईच एंड एवरीथिंग। तो स्टार्ट करने से पहले कुछ बातें क्लियर कर दूं। अगर आपका ब्रांच मैकेनिकल है, अगर आपका ब्रांच इलेक्ट्रिकल है, अगर आपका ब्रांच आपका सिविल है, तो ये वीडियो आपके लिए नहीं है, तो आपका समय बर्बाद नहीं हो, इसलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया है, ठीक है। तो आप ये वीडियो जा सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर आपका कोई फ्रेंड इलेक्ट्रॉनिक्स से बिलोंग करता है, अगर उसका बीएससी विद फिजिक्स है या बीएससी विद इलेक्ट्रॉनिक्स है या बीटेक है या डिप्लोमा है, तो उनको आप ये वीडियो जरूर शेयर कर दीजिएगा, ये थोड़ी सी हेल्प हो जाएगी उन बच्चों की जो तैयारी करना चाहते हैं, ठीक है। तो आइए बात करते हैं डिटेल में इसके बारे में रिगार्डिंग जो भी आपका है और eligibility, syllabus, selection batch and preparation आपका सब कुछ बात करेंगे हम यहाँ पर, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं एक छोटे से नोटिस के साथ, जो ये आपका नोटिस आया था, क्यों ये जरूरी है बताता हूं मैं आपको, क्योंकि देखिए कहीं ना कहीं आपका जो सिलेबस है वो तो होना चाहिए टाइम पे ही। तो इन्होंने यहाँ पे जो बताया हुआ है आपको, क्या बताया हुआ है कि आपका जो टेंटेटिव डेट्स थी, जो कि उन्होंने एकदम वही प्लान किया है, मार्च से अप्रैल के बीच उन्होंने कहा था कि आपका एप्लीकेशन आपका आएगा और आपका आ चुका है। फिर उन्होंने बोला हुआ है जो कंप्यूटर बेस्ड आपका टेस्ट होगा वो टेंटेटिवली आपका हो जाएगा अक्टूबर से दिसंबर के बीच में आपका, यानी कि ऑलमोस्ट आपका सात से आठ महीने आपको मिलेंगे। एक बात और है कि आरआरबी जेई का जो सिलेबस हमने प्लान किया था तो सिलेबस तो है, लेकिन यहाँ पे सिलेबस काफी ज्यादा अलग थोड़ा सा ऐड हो गया है। तो इसलिए मैंने आपसे कहा था ना कि आरआरबी जेई अगर आप ज्वाइन करते हैं तो मोस्ट प्रॉब्ली आपका चांस है कि आपका सिलेबस कंप्लीट हो सकता है, लेकिन यहाँ पर दो तीन सब्जेक्ट आपके एक्स्ट्रा आ गए हैं, तो वो हम कैसे करने वाले हैं सो हम बात करेंगे, ठीक है। निश्चित रहिए उसके लिए आप। आइए बात करते हैं आगे। तो क्या देखा आपने कि आपका ये टेंटेटिव डेट्स हैं, इनको आपको याद रखना है अच्छे से, यानी कि आपका टाइम जो उन्होंने दे रखा है उस हिसाब से हमको प्लान करना है। आगे बात करते हैं तो ये आपका बहुत ही बेहतरीन, अगेन ये पहली बार आपका पोस्ट इंट्रोड्यूस हुआ है, तो प्लीज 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 कोई प्रीवियस ईयर मत पूछना भाई, प्रीवियस ईयर इसको आपको नहीं मिलेगा क्योंकि पहली बार ये पेपर हो रहा है, तो अननेसेसरी आपका टाइम वेस्ट ना हो, इसलिए चीजें मैं आपको पहले ही क्लियर कर दे रहा हूं टाइम टाइम पर, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपका जो एप्लीकेशन है वो नौ तारीख से स्टार्ट हो जाएगा, यानी कल से आपका ये स्टार्ट हो जाएगा और आठ अप्रैल इसकी लास्ट डेट है। और मैं आपसे ये जरूर कहूंगा कि आप देर ना करते हुए पहले ही फॉर्म फिल कर दीजिएगा। अननेसेसरी अगर लास्ट में आप करेंगे तो कहीं ना कहीं आपको फिर वेबसाइट्स बहुत ज्यादा स्लो हो जाती है, फिर दिक्कत हो जाती है, तो इसलिए ध्यान रखिए आप, ठीक है। उसके बाद करेक्शन विंडो जो आपका दिया है वो नौ से अठारह, यानी नौ दिन आपको दिया गया है कि आप करेक्शन कर सकते हैं। आरआरबी आपकी चेंज नहीं होगी, जो अभी आरआरबी हमने फिल की है वही फिल करिएगा। एक बात और है, मैं आरआरबी की किस आरआरबी से मुझे फॉर्म फिल करना है, इसके लिए अगर आप मुझे मैसेज कॉल करते हैं तो आपको रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा, क्योंकि इसके एक्सपर्टीज और लोग हैं। मेरा काम है पढ़ाना, मैं आपको प्रॉपरली पढ़ाता हूं, आपका सिलेबस टाइमली कंप्लीट करता हूं, उसके रिलेटेड जो भी डाउट रहेगा मुझसे आप पूछ सकते हैं, ठीक है।
चलिए बात करते हैं आगे। तो आपका जो लेवल फाइव आपका ये पोस्ट है, मैं बात करने वाला हूं इसी की। लेवल टू की बात मैं नहीं करने वाला हूं इस वीडियो में। जो भी आईटीआई के स्टूडेंट्स हैं तो कृपया ये वीडियो ना देखें आप, ठीक है। लेवल फाइव की बात होने वाली है। इसमें आपका जो इनिशियल पे है वो ट्वेंटी थाउजेंड टू हंड्रेड आपका है। बी वन का मेडिकल स्टैंडर्ड है, यानी कि मेडिकल आपका बहुत ज्यादा हाई फाई जैसे एएलपी में होता है वैसा नहीं है। तो फायदा ये है कि जो आरआरबी जेई की तैयारी करने वाला है तो उसके लिए ये बेस्ट रहेगा। एएलपी अगर आपका मौका नहीं है तो कोई बात नहीं, इसमें भर सकते हैं। बस यहाँ पे थोड़ी दिक्कत ये है कि आपका जो पोस्ट थी वो ग्यारह सौ बोली गई थी आपका, लेकिन यहाँ पे इन्होंने दिया है one zero nine two eight post इन्होंने पता नहीं कहाँ से गड़बड़ कर दी, ठीक है। और आपका जो टोटल पोस्ट है वो nine thousand one forty four है। तो अभी हमारे लिए जो मेन पोस्ट है वो कौन सी है, ये वन जीरो नाइन टू आपकी पोस्ट है। इस पे हमको फोकस करना है, हमारा पूरा फोकस इस पे ही रहेगा। अच्छा, जो एज है आपका वो अठारह से छत्तीस साल है, तो जाहिर सी बात है जेई का भी यही होने वाला है, क्योंकि तैंतीस साल इसमें था, तीन साल आपको कोविड के लिए एक्स्ट्रा दिया गया है, तो अठारह से छत्तीस साल आपकी एज है। तो मेन मेन पॉइंट्स क्या है, आपका फॉर्म कल से स्टार्ट होने वाला है, तो जल्दी से आप फॉर्म फिल कर दीजिएगा। लेवल फाइव की पोस्ट है आपकी, ऑलमोस्ट आपके हाथ में जो सैलरी आने वाली है वो फिफ्टी, फिफ्टी फाइव, सिक्सटी वो वेरी करता रहता है सिटी बाई सिटी आपका, कि सिटी किसमें आप रहते हैं, ठीक है, मेट्रो सिटीज में है कि नॉर्मल सिटीज में आप हैं। अट्ठारह से छत्तीस आपका जो है वो आपका एज लिमिट है, तीन साल आपको एक्स्ट्रा दिया गया है इसमें ड्यू टू कोविड, और आपका वन जीरो नाइन टू आपकी पोस्ट अवेलेबल है। प्योर इलेक्ट्रॉनिक्स की पोस्ट है ये, इसमें और कोई नहीं जा सकता। Physics, electronics, computer science, IT, instrumentation, अभी हम बात करने वाले हैं, ठीक है। आइए आगे बात करते हैं। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस होती हैं जो कि आपको पढ़ना होता है, क्या कि भाई जो आपका, अगर आप वेट कर रहे हैं रिजल्ट का तो आप एलिजिबल नहीं हो, याद रखिएगा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप रिजल्ट का वेट कर रहे हैं, आप अपीयरिंग में हैं, तो आप प्लीज फॉर्म मत भरिएगा, उन्होंने साफ साफ यहाँ पर दिया हुआ है। अननेसेसरी अब आप पूछेंगे सर मैं अपीयरिंग में हूँ, क्या मैं फॉर्म फिल कर सकता हूँ? नहीं कर सकते आप, साफ साफ उन्होंने यहाँ पे बोल्ड में दिया हुआ है। ये जो बोल्ड लेटर होता है ना, खासकर इनको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। बाकी आगे आपका जो भी है वो आपका फर्दर जो भी चीजें रखी है वो नॉर्मल आपका होता ही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। फिर आगे बात करते हैं कि यहाँ पर उन्होंने बोला हुआ है कि अठारह चार यानी कि अठारह अप्रैल के बाद कोई भी मॉडिफिकेशन आप नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए ध्यान रखिएगा कि आपका ये फॉर्म जितना जल्दी हो सके आप फिल कर लें। नेक्स्ट उन्होंने बात की है जो short listing of candidates for DV, DV के लिए आपका जो है वो वन रेशियो वन है, यानी कि जितनी सीट है उतना ही आपको क्वालिफाई किया जाएगा। यहाँ पे कोई तामझाम नहीं है सीबीटी वन सीबीटी टू, एक पेपर होगा सीबीटी का, फिर उसके बाद सीधे आपका होगा डीवी, फिर आपका मेडिकल, फिर टाटा बाय बाय आपका सिलेक्शन, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं यहाँ पर कि जो आपकी नेगेटिव मार्किंग है दोस्त मेरे वो कितनी है, वन बाई थर्ड है, ठीक है, फॉर एवरी रॉन्ग आंसर आपका। बैंड आपको पता ही है आपको, बाकी आपको पता ही क्लास वहां पे आपको नहीं मिलता है, यानी कि जो सामान आप लेके जाने वाले हैं तो आरआरबी आपका ऐसा नहीं कि गारंटेड है कि सामान रखवाएगा आपका वहां पर। आइए आगे बात करते हैं, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है कि जो भी आपका है, यानी कि आपको जो इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है, आजकल जानते ही आप कि लगातार आपको बहुत ज्यादा फेक वैकेंसीज मिलती हैं, तो इससे थोड़ा सा कहीं ना कहीं देखिए डिजिटल का फायदा भी है नुकसान भी है। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी कोई नोटिफिकेशन आए तो स्पेशली जो उनकी आरआरबी की साइट्स दी हुई है वहां पे ही आप इसको पूरा प्रॉपरली गाइड देखिएगा, इसलिए उन्होंने यहाँ पे बोला हुआ है प्रॉपर तरीके से स्पेशली ब्लैक करके।
फिर कुछ आपकी जनरल इंस्ट्रक्शन दी हुई हैं यहाँ पर जो आप देख सकते हैं, नॉर्मल वही चीजें हैं, कुछ खास यहाँ पे है नहीं। इंपॉर्टेंट है क्या आपका कि भाई जो आपका आरआरबी है वो आपका मॉडिफाई कर सकता है, सीट घटा बढ़ा सकता है, मतलब उसके पास सारी अथॉरिटीज हैं, आप उसमें कुछ भी आर्ग्यू नहीं कर सकते हैं, उन्होंने यहाँ पे लिखा हुआ है। और बोल्ड लेटर जो लिखा होता है ना, स्पेशली उनको आप ध्यान रखा करिए जब भी, मैं इसलिए बोल रहा हूं ताकि आप को भी प्रॉपर नोटिफिकेशन कैसे आप रीड करते हैं, कम टाइम में कैसे आपका मेन मेन पॉइंट आप कवर कर पाते हैं, वही चीज मैं आपको सिखा रहा हूं, ठीक है। आगे हम बात करते हैं कि इन्होंने बोला है कि अवॉइड लास्ट मिनट जो आपका रस होता है, इसकी वजह से क्या करना है, आपको ध्यान रखना है कि आप पहले ही फॉर्म फिल कर दीजिए। अगर कोई भी दिक्कत आपको आती है, कोई समस्या आती है, तो ये आप हेल्पलाइन नंबर है, इसको आप नोट कर लीजिएगा, ये मेल आईडी है, यहाँ पे आप क्वेरी कर सकते हैं। वैसे जहां तक है आप जानते ही हैं कि आरआरबी है तो क्वेरीज जल्दी रिजॉल्व होती नहीं, लेकिन हाँ होती भी हैं, ऐसा नहीं है बिल्कुल कि नहीं होती, होती भी हैं। और 10 AM से 5 PM का यहाँ पर उन्होंने दे रखा है टाइम आपका, और वो भी आपका वर्किंग डेज में, मंडे टू फ्राइडे आप बोल सकते हैं ऐसा, ठीक है। यहाँ पर उन्होंने बोला है वर्किंग डेज आपका, ठीक है। तो कोई भी क्वेरी आपको आती है तो आपको यहाँ पे संपर्क करना है रिगार्डिंग आपका एलिजिबिलिटी, अगर आपको लगता है कि हाँ उसमें मेंशन नहीं है तो क्या होगा उसके रिगार्डिंग, ठीक है। तो देख लीजिएगा इसको अच्छे से प्रॉपरली। आगे बात करते हैं आपका जो आपका मेडिकल स्टैंडर्ड आपका है, देखो आपका रहा बी टू है ना आपका, देखो इसमें आपका जो मेडिकल स्टैंडर्ड है यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है B one, sorry B one दिया हुआ है आपका, तो बी वन आपका यहाँ पर है, ये बी वन आपका। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेडिकल स्टैंडर्ड आपके जो है आपके प्रॉपरली यहाँ पर दिए हुए हैं, देखिए इस चीज को, ठीक है। आगे बात करते हैं जो आपका एज लिमिट है, जगेन आपने देखा है कि भाई आपका अठारह से क्या है तैंतीस, एंड अभी जो है अठारह छत्तीस आपका ये दिया हुआ है इन्होंने ऐसा, यानी कि अगर नॉर्मल कोर्स रहा तो बाकी इसके लिए अठारह छत्तीस साल है, तीन साल आपको एक्स्ट्रा दिया गया है, ठीक है। यानी कि जब नेक्स्ट टाइम आपका ये वैकेंसी आएगी तो उस टाइम पे अठारह से तैंतीस साल ही रहेगा, लेकिन अभी ये छत्तीस साल है, याद रखिए इस चीज को, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे बात करते हैं तो यहाँ पे आपको एज रिलैक्सेशन मिलते हैं, अलग अलग कैटेगरीज में आपको दे रखे हैं। अगर आप पहले से रेलवे में एम्प्लॉय हैं तो आपके लिए अलग व्यवस्था है पूरी, एस सी एस टी वालों के लिए अलग व्यवस्था है, ओबीसी के लिए अलग व्यवस्था है, तो आप ये देख सकते हैं पूरा यहाँ पे लिस्ट बना हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, बात करते हैं जो आपका डेट ऑफ बर्थ है। जैसे कि कई लोग कंफ्यूज रहते हैं, तो डेट ऑफ बर्थ आपका जो दिया हुआ है वो 1988 आपका, 1985 आपका ओबीसी के लिए, 1983 आपका जो स्टार्टिंग आपका एड्रेस एज आपकी रहेगी उसके लिए आपका है, ठीक है। और फिर आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपका जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, ये आपका मेन पॉइंट है, इसको बहुत ध्यान से बहुत आराम से सुनना है, ठीक है। यहां पर इन्होंने बोला हुआ है कि भाई ए नेक्शन में आपको दिया हुआ है कि कौन कौन सी क्वालिफिकेशन आपका पोस्ट के लिए अवेलेबल है। Candidate must already have the educational qualification, यानी कि मस्ट है आपके पास जो भी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन बोली गई है वो आपके पास रिकॉर्ड में होना चाहिए। कब? 18 अप्रैल आठ चार दो हजार चौबीस, यानी कि फॉर्म जब एंड होगा, लास्ट डेट आप इसको बोलते हैं, उससे पहले आपके पास रिजल्ट होना चाहिए। मान लीजिए किसी का रिजल्ट नहीं आया है और आपका रिजल्ट अगर आ जाता है दो चार दिन में, दस दिन में, यानी आठ अप्रैल से पहले, तो आप एलिजिबल हो।
अगर नहीं आता है तो आप एलिजिबल नहीं हो, याद रखिए इस चीज का, बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। और जो वेट कर रहे हैं रिजल्ट का, फाइनल एग्जामिनेशन आपका, तो आपको अप्लाई नहीं करना है। अब यहाँ पे जो आईटीआई के लिए जो आपका लेवल, जो आपका आईटीआई वाली जो पोस्ट आपकी है, जिसमें आपका ऑलमोस्ट 8000 आपकी वैकेंसी जिसमें दी हुई है, उसमें बीटेक डिप्लोमा वाले अप्लाई नहीं कर सकते हैं। बीटेक डिप्लोमा वाले सिर्फ और सिर्फ टेक्नीशियन ग्रेड वन आपका जो है सिग्नल का, उसमें अप्लाई करेंगे। बाकी जो आईटीआई वालों के लिए है उसमें अप्लाई नहीं कर सकते, उसमें आईटीआई मस्ट है, वही यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। Will not be accepted lieu of course of apprentice act वगैरह जो आपका है, ठीक है। तो ये आपका है। अब बात करते हैं कि आपका जो मेन मेन है, बहुत ध्यान समझिएगा, ये आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन दिया हुआ है, क्या क्या दिया हुआ है देखो समझो ध्यान से। Bachelor of science in physics होना चाहिए आपका, इलेक्ट्रॉनिक्स होना चाहिए आपका, कंप्यूटर साइंस होना चाहिए आपका, आईटी होना चाहिए आपका, इंस्ट्रूमेंटेशन होना चाहिए फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या दिस वन. और you can say BSc in BSc in combination of any sub stream of basic streams like आपका physics, electronics, computer, information technology, instrumentation. यानी कि अगर आपका फिजिक्स है बीएससी में कंपलसरी होना चाहिए, साथ में आपका मैथ है, केमिस्ट्री है, चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब कि सब समझ रहे हैं आप, यानी कि बीएससी में आपका फिजिक्स है, इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ भी कई सारी ब्रांचेस होती हैं, electronics and communication, electronics and telecommunication, electronics and instrumentation, ये सभी फॉर्म फिल कर सकते हैं, उन्होंने साफ साफ लिखा हुआ है यहाँ पर। कंप्यूटर साइंस आपका हो गया, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो गया, इंस्ट्रूमेंटेशन हो गया, ठीक है। तो इंस्ट्रूमेंटेशन वाले भी फॉर्म फिल कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रिकल ये फॉर्म फिल नहीं कर सकते हैं। अब कई लोग बोलते हैं कि सर मेरा इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स है, तो दोस्त मेरे इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स जो ब्रांच होती है ये आपका इलेक्ट्रिकल की सब ब्रांच होती है। अगर आपने एसएससी जेई कभी फॉर्म फिल किया होगा तो आपने देखा होगा वहां पे आप एलिजिबल रहते हो, क्योंकि आपको एज अ इलेक्ट्रिकल कंसिडर किया जाता है। डीवी में आपको दिक्कत दे सकते हैं वो, इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है। बाकी आप अगर मन कर रहा है तो आप भरो, कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं है, क्योंकि मैंने ये देखा हुआ है इसलिए बोल रहा हूं मैं आपसे। तो कई लोग सोचते हैं कि सर मेरा तो फिजिक्स था, मैकेनिकल बोलेंगे कि सर मेरा फिजिक्स था बीटेक फर्स्ट ईयर में, वो सब में होता है। बीटेक फर्स्ट ईयर आपका जो होता है वो कॉमन होता है मेरे दोस्त, केमिस्ट्री होता है, फिजिक्स होता है, मैथ होता है, ऐसा नहीं है। तो उसको लेके मत बोलिएगा, क्योंकि ये मैं ऑलरेडी देख चुका हूँ। आईएमडी की वैकेंसी आई थी तो वहां पे फिजिक्स था, तो सब सोचते थे कि सर हमारा इलेक्ट्रिकल में बीटेक में हमारा फिजिक्स था, हमने पढ़ा था तो हमको एलिजिबल होना चाहिए। तो ऐसा नहीं है, आप सिर्फ फालतू में फॉर्म भरेंगे, आपको डिस्क्वालीफाई कर देंगे, वो लास्ट तक पहुंचेंगे आप, तो क्या फायदा, ठीक है। तो इस चीज को आप याद रखिएगा। यहाँ पे उन्होंने साफ साफ लिखा हुआ है कि भाई आपका जो ये है इससे रिलेटेड जो भी आपकी ब्रांचेज हैं वो फिल कर सकते हो। जैसे कि अब यहाँ पे उन्होंने बोला है कि मान लो बीएससी नहीं है आपके पास तो आप थ्री ईयर डिप्लोमा होना चाहिए, साफ साफ लिखा हुआ है थ्री ईयर डिप्लोमा।
थ्री ईयर होना कंपलसरी है, चाहे कुछ भी हो जाए, साफ साफ उन्होंने बोल दिया है। एंड अगर वो भी नहीं है तो आप डिग्री भी कर सकते हो, यानी कि बीटेक, बीई, बीटेक वाले भी एलिजिबल हैं, बीई वाले भी एलिजिबल हैं, डिप्लोमा वही एलिजिबल है, और आपका जो बीएससी वाले हैं वो भी एलिजिबल है। तो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है बीएससी वालों के लिए कि रेलवे में आप अपने आप की जो सीट है वो सिक्योर कर सकते हैं। जनरली ऐसा देखने को मिलता नहीं है, लेकिन मौका अच्छा मिला है तो चौका मारने का है ही है, क्यों नहीं मारना है। तो ये चीजें आप याद रखना अच्छे से। अगेन अब इसके लिए प्लीज मुझे आप मैसेज या कॉल मत करिएगा, क्योंकि कोई मतलब बनेगा नहीं उस चीज का। मैं आपको बोलूंगा कि मेरी वीडियो है उसको आप देख लीजिए, तो इससे निराशा ना आपको मिले, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ, ठीक है, कि मैकेनिकल में सर मैंने फर्स्ट ईयर में फिजिक्स पढ़ा था तो नहीं, आप एलिजिबल नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन, इंस्ट्रूमेंटेशन आपका है तो भी आप एलिजिबल हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी और कोई भी होगी ब्रांच तो आप बताइएगा, देखते हैं फिर क्या हो सकता है पॉसिबिलिटी आपका। उसके लिए आपका हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है, अगर आपको लगता है तो आपको इन्होंने हेल्पलाइन नंबर यहाँ पे दी हुई है, आप यहाँ पे इनसे संपर्क कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। ये आपको डिटेल में बता सकते हो कि ये ऑफिशियल है, ये ऑफिशियल है। चलिए आगे बात करते हैं। तो ये हो गया आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, और इसका ऑलरेडी उन्होंने एक और दे रखा था पहले से ही, मैंने आपको ये बताया था कि ये पहले ही आपका आ चुका था और ये पहली बार पोस्ट इंट्रोड्यूस हो रही है, तो इसलिए किसी भी बहकावे में किसी भ्रांतियों मत आइएगा, इसका पेपर प्रीवियस ईयर अवेलेबल आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। यहाँ उन्होंने सब सब लिखा हुआ है, ये देखो यहाँ पर, क्लियर। आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं जो फी आपकी है वो 500 है फॉर जनरल एंड आपका ढाई सौ रुपए है for S C S T OBC आपका, और आपका जैसे कि आपका नहीं नहीं आपका ओबीसी के लिए तो 500 है आपका, यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है। बात करते हैं आगे, तो आपका जो रिफंड है आपका वो आपके बैंक में आ जाएगा, इसलिए प्रॉपरली आप बैंक में जो भी आपका है वो अच्छे से फिल करिएगा, तो पैसे आपके रिफंड हो जाएंगे। चार सौ रुपये आपका रहेगा और ढाई सौ रुपये आपका जो है वो आपका रहेगा, ठीक है। तो ये आपका रहा दिस वन. चलिए, यानी कि अगर बात करूं ढाई सौ पूरे रिफंड हो जाएंगे for S C S T and female transgender वालों के लिए, एंड फॉर द जो जनरल है उसका चार सौ, यानी सौ रुपये आपका लगने वाला है, ये उन्होंने साफ साफ बोला हुआ है, ठीक है। ये चीज आपका हो गया। चलिए आगे बात करते हैं कुछ आपके यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि आपका जो प्रोसेस है, जैसे कि हम अनुमान लगा रहे थे कि आपका सीबीटी वन सीबीटी टू टाइप सब ऐसा बोल रहे थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आपका सिर्फ एक ही सीबीटी है, only one CBT is there. एक सीबीटी होगा, उसमें आपका सीधे सीधे आपका मेरिट बनेगा और उसके बाद आपका सीधे क्या होगा, आपका मेडिकल, फिर डीवी। यहाँ उन्होंने साफ साफ दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका होगा, फिर आपका डीवी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा और फिर आपका सीधे ज्वाइनिंग हो जाएगा बिना किसी दिक्कत के। यानी कोई भी सीबीटी वन क्वालिफाइंग ऐसा कुछ सिस्टम यहाँ पे नहीं है, जो कि मुझे अच्छा लगा देखकर कि ये सबके लिए फिर बराबर मौका मिलेगा आपको, ठीक है। और सिलेबस बड़ा अच्छा दिया हुआ है, सिलेबस आप देखोगे तो बड़ा मजा आएगा आपको, लिटरली बात मानिए, ठीक है। सिलेबस आपका बहुत ही शानदार दिया हुआ है। आइए बात करते हैं आगे और चलिए देखते हैं आपका जो सिलेबस है किसके लिए, लेवल फाइव आपका जो जिसकी हम बात करने वाले हैं टेक्नीशियन ग्रेड वन की।
आपका जो ड्यूरेशन है 90 मिनट में 100 क्वेश्चन करने हैं, यानी कि 90 मिनट में आपको 100 क्वेश्चन करने रहेंगे, ठीक है। दूसरा बात आपका नेगेटिव मार्किंग आपकी यहाँ पर अवेलेबल है, वन थर्ड आपकी नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे दी हुई है। आपकी सीबीटीज होंगे वो मल्टीपल शिफ्ट में होंगे। और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या की है कि मिनिमम आपको 40% गेन करना पड़ेगा अगर आप यूआर से या ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं, यानी कि 100 में 40 आपको लाने ही लाने हैं। अगर 100 में 40 आपके नहीं आए तो आप पहले ही डिस्क्वालीफाई हो, तो ये तो नॉर्मल है, यानी कि 100 में 60, 70, 80 आपको लाने हैं, वो तो फिर मेरिट हाई बनती है। ये मत सोचना कि 40 हो गया तो आपका सिलेक्शन है, नहीं मेरे दोस्त, 40 पे सिलेक्शन नहीं है, 40 होना चाहिए, उसके ऊपर नंबर जाएगा तो आपको वो भी कट ऑफ निकालना पड़ेगा, ठीक है। फॉर ओबीसी जो है वो 30%, एस सी एस टी के लिए, एस सी के लिए 30 और आपका एस टी के लिए 25%, ठीक है। तो ये पूरी कहानी है। और यहाँ पर उन्होंने बोला हुआ है the marks scored in CBT shall be counted for the shortlisting candidate for the further stage of recruitment process, यानी कि पहले आपका सीबीटी होगा, फिर आपका डीवी होगा, फिर आपका मेडिकल होगा। पहले सीबीटी, फिर डीवी, फिर मेडिकल, गॉट इट। तो ये आपकी कहानी है। अब जो आपका मार्किंग स्कीम है, जनरल अवेयरनेस 10 मार्क्स का है, देख के थोड़ा अच्छा लगा मुझे। करंट अफेयर्स की 10 मार्क्स का है, इन्होंने ज्यादा इसका वेटेज नहीं दिया क्योंकि कहीं ना कहीं ये आपको हैरान परेशान करता है, क्योंकि मुझे भी करता है, इसलिए आपको भी करता होगा, नो डाउट। लेकिन बहुत लोग को नहीं करता होगा, ऐसी बात नहीं है। बात करते हैं रीजनिंग की, तो 15 मार्क्स का है, ये ठीक ठाक है। जो हम बात करने वाले हैं, हम बात करने वाले हैं इन तीनों की, यानी कि basic of computer application, mathematics and आपका बेसिक साइंस इंजीनियरिंग। हम अब जो बात करने वाले हैं इन तीनों की बात करने वाले हैं, और सिलेबस क्या होने वाला है हम उसकी बात करने वाले हैं। इस सिलेबस को हम टाइमली कैसे कंप्लीट करेंगे हम उसकी बात करने वाले हैं। तो फटाफट हम पहले रिवाइज कर लेते हैं। आपने एज देख लिया, आपने डेट का फॉर्म देख लिया, आपने फीस देख ली इसकी, और ये भी देख लिया कि कौन एलिजिबल है कौन एलिजिबल नहीं है। सब बातें आपने देख ली हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं, इस पूरे डिटेल्ड को एनालिसिस करते हैं कि सिलेबस को कैसे डिजाइन किया गया है, क्या फिजिक्स वालों के लिए फायदेमंद है, क्या इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए फायदेमंद है, क्या वो कंप्यूटर वालों के लिए फायदेमंद है, कैसे इन्होंने बैलेंस किया हुआ है। बहुत ही बेहतरीन बैलेंस किया है अगर देखा जाए तो। आइए बात करते हैं। और सबसे अच्छी बात, सिलेबस दिया हुआ है, ये बहुत अच्छी बात है। सिलेबस दिया होता है तो सिलेबस को पकड़ के चलना है, जबरदस्ती कहीं भी कुछ नहीं पढ़ना है। जो सिलेबस है वही आपको पढ़ना है और सिलेबस गिवन है तो आप इसका प्रिंट आउट निकालिए, दीवार में चिपकाइए और चालू हो जाइए, ठीक है। चलिए बात करते हैं यहाँ पर आपका। तो अगर बात करूं मैं, मैंने क्या बोला कि ना करंट अफेयर्स ना रीजनिंग, ये आपको देखना है अपने साइड से, यानी कि इतना 25 नंबर आपको देखना है अपने साइड से। बाकी जो 75 है इसकी हम बात करने वाले हैं, ठीक है। और टारगेट रहेगा कि भाई आपको 75 में आपको 75 पूरा कराया जाएगा, बाकी जो 25 नंबर है वो आप खुद ही अपने एंड पे करेंगे और ये आपको बहुत आराम से हो जाता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। चलिए बात करते हैं, पहला आपका जो है क्या दिया हुआ है, जनरल अवेयरनेस, ये आपका काम है। रीजनिंग आपका जो दिया हुआ है ये आप ऑलरेडी पढ़ते हैं। और मजे की बात यह है कि आरआरबी एएलपी के लिए आप पढ़ रहे हैं, आरआरबी जे के लिए भी आप पढ़ेंगे और टेक्नीशियन के लिए आप पढ़ेंगे, तो बड़ा बेहतरीन चल रहा है माहौल आरआरबी में आपका, ठीक है। और उम्मीद करता हूं कि हर साल ऐसे चलता रहे तो कितना अच्छा रहे, आप भी खुश, हम भी खुश, सब खुश रहेंगे, ठीक है। चलिए तो ये आप देख लेना, ये आपका सिलेबस दिया हुआ है, सिलेबस को आप प्रॉपरली टिक कर लेना और हर चीज मेंशन कर लेना। दस नंबर आपका वो आने वाला है, पंद्रह मार्क्स आपका ये आने वाला है। बात करते हैं अपनी बात की। पेपर देखो, सिलेबस कैसे डिकोड करते हैं वो समझो आप पहले। सिलेबस कैसे डिकोड करेंगे वो समझिए आप। पहला आपका आया कंप्यूटर का, यानी जो सी एस I T वाले हैं उनके लिए फायदेमंद है, सी एस I T वालों के लिए फायदेमंद है। प्रॉपरली उन्होंने बैलेंस किया हुआ है पेपर, देखो कितना बेहतरीन बैलेंस किया हुआ है। देखो यहाँ पे कितने नंबर का है, बीस नंबर का। मैथ्स कितने नंबर का है, बीस नंबर का, और आपका कितना है वो पैंतीस नंबर का, ठीक है। तो ये बीस मार्क्स का आने वाला है और बहुत ध्यान से देखना आप, और इसको कैसे हम डिकोड करते हैं, कैसे हम समझते हैं, उसको भी आपको समझना है। देखिए पहला क्या दिया हुआ है, आर्किटेक्चर ऑफ कंप्यूटर। और अगर आप ध्यान से देखो यहां पर, देखो ध्यान से, यहां लगा है सेमी कॉलन, इसका मतलब ये होता है कि ये पार्ट कंप्लीट। अब आर्किटेक्चर ऑफ कंप्यूटर में बहुत कुछ आता है, एक पूरा सब्जेक्ट पढ़ते हैं आप, किसमें, सीएस में, आईटी में, CAO, computer architecture and organisation. तो ऑर्गेनाइजेशन वाले पार्ट को उन्होंने हटा दिया है, सिर्फ लिखा है कंप्यूटर आर्किटेक्चर आपका, यानी आपका CPU, data bus, address bus, ये सब जितनी बातें होती हैं हम यहाँ चर्चा करते हैं। तो ये एक पूरा एक पार्ट आपका है, ठीक है। आगे बात करते हैं फिर नेक्स्ट क्या, इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस, फिर लगा है सेमी कॉलन, यानी कि ये अलग पार्ट हो गया, फिर आपका ये अलग पार्ट हो गया, यानी कि इनपुट आउटपुट डिवाइसेस आपका, जैसे कि आपका सीपीयू आपका हो गया, आपका मॉनिटर हो गया, आपका कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, प्रिंटर हो गया, ये सब बातें जो होती हैं आपकी वो सभी। प्रिंटर में कई कई टाइप के प्रिंटर आपके होते हैं, उसकी चर्चा हम करते हैं, ठीक है। आगे हम बात करेंगे फिर क्या, वो कंप्लीट हो गया। फिर आपका आया देखो storage devices, networking, operating system, Windows, Unix, Linux, यहां तक, यानी कि यहां तक देखो ये एक पार्ट अलग है, ये पार्ट अलग हो गया। अब ये पूरा एक पार्ट है आपका, ये यहां से लेके यहां तक पूरा एक पार्ट दिया हुआ है, ये पूरा एक पार्ट है यहां, सॉरी ये यहां तक आपका, यहां तक पार्ट है आपका, यानी कि स्टोरेज आपके डिवाइसेस जो होते हैं, आपका हार्ड डिस्क हो गया, एसडीडी हो गया, डीवीडी, व्हाटएवर जो भी आपके हैं, आपका सीडी, डीवीडी, आपका फ्लॉपी, ये जितने भी आपके होते हैं, नेटवर्किंग आपका, फिर आपका ऑपरेटिंग सिस्टम में विंडोज, यूनिक्स, लिनक्स आपका हो गया, ठीक है, ये पूरा एक पार्ट है। फिर आपका आता है एमएस ऑफिस से रिलेटेड जो आपके होते हैं, शॉर्टकट्स जो होते हैं, बहुत सारे जो उसके फीचर्स फंक्शंस होते हैं, जो कि आप जनरली देखते हैं कि आजकल हर एग्जाम में पूछा जाने लगा है, ठीक है। तो ये बेसिक आइडिया एमएस ऑफिस का, फिर ये कंप्लीट हो गया एमएस ऑफिस। फिर आपका आया वेरियस डेटा रिप्रेजेंटेशन, यानी कि डेटा को आप कैसे रिप्रेजेंट करते हैं उसके बारे में चर्चा की जाएगी। एंड फिर क्या दिया हुआ है आपको, इंटरनेट आपका ईमेल अलग दिया हुआ है, वेबसाइट ब्राउजर आपका अलग दिया हुआ है, और कंप्यूटर वायरस आपको अलग दिया हुआ है। यानी अगर देखा जाए तो कितने इसमें पार्ट आपके दिए हुए हैं, अगर मैं आपको दिखाऊं यहाँ पर तो कितने टॉपिक यहाँ पे दिए हुए हैं, बहुत ध्यान समझिएगा टॉपिक्स, और ये बीस नंबर का है, और टॉपिक मैं क्यों डिवाइड कर रहा हूं उसका रीजन है क्योंकि मुझे बीस नंबर को डिवाइड करना है, ठीक है। आपका एक टॉपिक ये हो गया वन, आपका एक टॉपिक हो गया टू, ठीक है, आपका टॉपिक ये हो गया क्या, ये पूरा आपका हो गया थ्री।
ये पूरा आपका थ्री हो गया, ठीक है, और ये आपका पूरा ये फोर हो गया, ये आपका इधर क्या हो गया, फाइव हो गया, यहाँ पे सिक्स हो गया, ये आपका सेवन हो गया और आपका ये एट हो गया, यानी कि टोटल आठ टॉपिक है। ट्वेंटी मार्क्स आपका है और उसमें आपका एट टॉपिक्स हैं। अब एट टॉपिक्स दिए हुए हैं तो जाहिर सी बात है कि एट टॉपिक हैं तो हर एक टॉपिक से दो से तीन क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं। अब इसमें जो टॉपिक नंबर थ्री आपका है, ये आपका इसमें एक दो तीन चार पांच टॉपिक आपके दिए हुए हैं, तो ज्यादा क्वेश्चन आपको कहां से मिलेंगे, यहां से मिल जाएंगे, इस टॉपिक से, टॉपिक नंबर थ्री से आपको मिल जाएंगे। तो इस तरीके से आप मार्किंग स्कीम करते हैं। और जो मेंशन है मेरे दोस्त, वो तो आपको अच्छे से करना ही करना है, बहुत आराम से, बहुत प्यार से करना है। तो ये तो हो गया कंप्यूटर वालों को फायदेमंद, यानी जो कंप्यूटर पढ़ते हैं उनके लिए फायदेमंद है। अब ऐसा बिल्कुल नहीं है कि सी एस I T वालों को ही फायदेमंद है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे टॉपिक ऐसे होते हैं जो सभी पढ़ते हैं आजकल। ये नॉर्मल आपका कंप्यूटर होता है ऐसा आपका, ठीक है भाई। कुछ ऐसे हैं जो आपको थोड़ा डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, तो ये अपन कराएंगे, टेंशन मत लो बिल्कुल भी, कराऊंगा मैं पूरा आपको ये, ठीक है। चलिए ये तो हो गया कंप्यूटर वाला पार्ट आपका। अब बताती है नेक्स्ट आपका मैथमेटिक्स। अब ये जो मैथमेटिक्स आपका कितने मार्क्स का है, बीस मार्क्स का। देखो बीस मार्क्स का कंप्यूटर, बीस मार्क्स का मैथमेटिक्स, यानी आपका अब नेक्स्ट जो बीस नंबर है वो, इसको भी देखो डिकोड करो, बहुत ध्यान से देखो, ध्यान से देखो। कहां स्टार्ट हुआ, नंबर सिस्टम। कब पढ़ते हैं, टेंथ में पढ़ते हैं आप। बाकी सीजीएल की जो मैथ्स होती है और सीजीएल की जो मैथ्स होती है या जो अदर मैथ्स आप पढ़ते हैं, एप्टीट्यूड, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड पढ़ते हैं ना आपका, उससे भी कंपेयर करेंगे इसको, ठीक है। नंबर सिस्टम बाद कॉमा है, सेमी कॉलन नहीं है। एक कॉमा ऐसा होता है, सेमी कॉलन का ऐसा होता है, तो इसको ही आपको पकड़ना है और ध्यान से देखना है। देखो ध्यान से, number system, rational number, irrational number, आपका बोर्ड मास, बोर्ड मास आप जानते हैं, ब्रैकेट आपका ऑफ, फिर आपका divide, multiply, addition, subtraction, quadratic equations, फिर अर्थमेटिक प्रोग्रेशन एपी जिसको आप बोल देते हैं, फिर similar triangles, Pythagoras theorem, quadratic geometry आपका, देन आपका ट्रिग्नोमेट्रिकल, ट्रिग्नोमेट्री रेशियो आपका वही cos, sine, tan, cot, cosec वगैरह जो भी आपके हैं, height and distance, surface area, volume, और लगा हुआ है सेमी कॉलन, यानी कि ये पूरा आपका एक टॉपिक हो गया मेरे दोस्त, ये पूरा एक टॉपिक है। देखो लग गया ना सेमी कॉलन यहाँ पे, आप देखना आपको दिखेगा, देखना ये देखो सेमी कॉलन आपका है, तो ये पूरा एक टॉपिक है। और ये जो पूरा आपका टॉपिक है ये क्लास टेंथ का पूरा है सिलेबस। अगर आप कभी देखिए टेंथ में आपको ये पढ़ाया जाता है, मतलब टेंथ तक पढ़ाया जाता है ऐसा बोल देते हैं। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री आपका हो गया, पाइथागोरस थ्योरम आपका हो गया, फिर आपका हाइट डिस्टेंस हो गया, ये ट्रिग्नोमेट्री का ही एप्लीकेशन होता है। सरफेस एरिया वॉल्यूम आप पढ़ते हैं जिसमें आप क्यूब, क्यूबॉइड ये सब पढ़ते हैं आप, ठीक है, पूरा डिटेल में पढ़ते हैं आप, इसको देखते हैं। दूसरा जो आपका दिया हुआ है यहां पर देखो ध्यान से, आपका ये दिया हुआ है यहां से स्टार्ट सेट्स। सेट्स आप पढ़ते हैं कहां पे, क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में। टेंथ तक तो नहीं पढ़ते हैं जहां तक मुझे पता है, और सच में नहीं पढ़ते आप, ठीक है। इलेवेंथ ट्वेल्थ में आप पढ़ते हैं इसको। सेट में आपका सेट्स क्या होते हैं एंड their representation, इसमें सेट बिल्डर फॉर्म होता है, कई सारे आप पढ़ते हैं वहां पर। फिर आपका एम्प्टी सेट क्या होता है, फाइनाइट इनफाइनाइट सेट क्या होता है, इक्वल सेट क्या होता है, सब सेट्स क्या होते हैं, सब सेट्स एंड रियल आपका क्या होता है। यानी इन्होंने प्रॉपरली पूरा एक्सप्लेन किया हुआ है कि क्या क्या पढ़ना है आपको सेट में भी, ऐसा नहीं कुछ भी पढ़ लो आप, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। और ये कहां से चल रहा है दोस्तों आपका, चल रहा है आपका यहां तक।
ये आपका कौन सा हो गया, टॉपिक नंबर दो हो गया। क्या हो गया, टॉपिक नंबर दो, यानी कि इलेवेंथ ट्वेल्थ की जो मैथ होती है, बेसिक जो सेट्स आप पढ़ते हैं, complement of set, properties of complements क्या होते हैं, जैसे एक प्राइम यानी ए में अगर one two three four five six है तो ए प्राइम में क्या होगा, एक कंप्लीट सेट क्या होता है, यूनिवर्सल सेट क्या होता है, जो आप बातें सब पढ़ते हैं आप इसमें, ठीक है। तो ये टॉपिक टू हो गया। टॉपिक वन पूरा आपका प्योर मैथ जो आप पढ़ते हैं, ये जनरली आपको पता ही होता है, कहीं ना कहीं आपको ये मैथ आती रहती है, आपने ये तैयारी कर रखी है किसके लिए, एएलपी के लिए, जेई के लिए, आप जो भी तैयारी करते हैं आप स्टेज वन में, उसमें आप ये सब पढ़ते रहते हैं ऑलरेडी, जो ऊपर वाला पार्ट है। ये पार्ट आप नहीं पढ़ते हो, ये मैं कराऊंगा आपको, और इसमें भी मैं आपको प्रैक्टिस करा दूंगा, लेकिन मुझे जहां तक लगता है कि आप इसमें मुझसे ज्यादा एक्सपर्ट होंगे कहीं ना कहीं। यहाँ प्रॉफिट लॉस ये सब नहीं आने वाला, जो आप पढ़ते हैं ना पाइप सिस्टम्स, प्रॉफिट लॉस आपका, फिर मिक्सचर एलिगेशन हो गया, ये सभी जितने टॉपिक पढ़ते हैं यहाँ पे वो काम नहीं आने वाले हैं, इनको आपको थोड़ा अलग से देखना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं फिर आपका नेक्स्ट जो दो टॉपिक हो गए ना, दो टॉपिक। अब तीसरा क्या दिया है आपको, स्टैटिस्टिक्स दिया हुआ है, measure of dispersion, range, mean, deviation, variance and standard deviation of ungrouped and group data. ये हो गया चौथा टॉपिक आपका। आजकल स्टैटिस्टिक्स आप लोग पढ़ते हैं, ये आजकल पढ़ने लगे हैं आप लोग, आपके सीजीएल जो आपका पार्ट जो आपका जो सेकंड स्टेज होता है जिसको आप बोल देते हैं मेंस आपका होता है, वहां पे थोड़ा बहुत इसके बारे में आप जानकारी लेते हैं। और लास्ट में आपका आता है प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी का इन्होंने अच्छे से दे रखा है चीजों को बहुत ही बेहतरीन ढंग से, ठीक है। यानी कि उन्होंने कितने टॉपिक दिए गए यहाँ पे, चार। यहाँ आपके चार टॉपिक हैं और नंबर कितना है भाई, ट्वेंटी मार्क्स का, तो कितना हो गया, फाइव फाइव मार्क्स ईच से। अब वो वेरी करता रहता है एज पर द रिक्वायरमेंट, ठीक है। तो एक पार्ट कौन सा है आपका, टेंथ वाला जो आप पढ़ते हैं पूरा डिटेल में आप देखते हैं, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, सरफेस वॉल्यूम जो भी आपका है वो पूरा। सेकंड जो आपका दिया हुआ है वो दिया हुआ है सेट से रिलेटेड। थर्ड आपको दिया हुआ है आपका जो स्टैटिस्टिक्स पढ़ते हैं आप, ठीक है, जहां पे आप डेटास को प्रॉपरली अरेंज करते हैं, वो देखा आपने यहाँ पर, और उन्होंने इसका नाम दिया हुआ बाकायदा। एंड लास्ट वन प्रोबेबिलिटी आपका। तो ये चार टॉपिक आपके दिए हुए हैं। इन चार टॉपिक के अलावा आपको पांचवा नहीं पढ़ना है, सिलेबस गिवन है, आरआरबी की ऑफिशियल इसको दिया हुआ है, ठीक है। चलिए भाई आगे बात करते हैं। नेक्स्ट आपका आता है थर्टी फाइव मार्क्स का, जो कि सबसे ज्यादा आपको हैरान परेशान करने वाला है। और मजे की बात यह है कि ये पूरा आरआरबी जी का सिलेबस ही है देखा जाए तो। अभी देखना आप कैसे, देखो इसको भी इन्होंने कैसे डिवाइड किया, देखो आप। पहला दिया हुआ है फिजिक्स फंडामेंटल, और देखना कितने ध्यान से, comma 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 आ रहा है, कहां तक कॉमा आ रहा है दोस्त मेरे, आ रहा है आपका यहां तक, टेम्परेचर तक, सेमी कॉलन खत्म। ये आपका पहला स्टेज हो गया फिजिक्स फंडामेंटल आपका, ठीक है, पहला आपका हो गया। फिर दूसरा क्या दिया है दोस्त आपका, फिर आपका दिया हुआ है सेकंड स्टार्ट हुआ इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म, ये टॉपिक का नाम है। फिर उसके अंदर आपका पूरा डिटेल में उन्होंने नाम दिया हुआ बाकायदा, डिटेल में नाम दिया हुआ है। ये आप पढ़ते हैं फिजिक्स में।
इलेवन ट्वेल्थ की जो आपकी फिजिक्स होती है वहां आप पढ़ते हैं, डिटेल में पढ़ते हैं इसको, लेकिन बहुत डेप्थ में नहीं जाना है, ठीक है, कि बहुत डेप्थ चले गए आप, लेकिन हाँ ठीक ठाक लेवल आपको मिलेगा। तो ये आपका फिजिक्स वाला पार्ट है, तो इन्होंने बहुत अच्छे से बैलेंस किया हुआ है पेपर को। इलेक्ट्रॉनिक्स वाले भी आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, फिजिक्स वाले भी कर सकते हैं। सीएस वालों को थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है क्योंकि ये जो पार्ट आपका है थर्टी फाइव नंबर का, कहीं ना कहीं थोड़ा वो लैक करते हैं। मैं सबकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं कुछ लोग की बात कर रहा हूँ, लेकिन ऐसे ही आपके इलेक्ट्रॉनिक्स वाले और फिजिक्स वाले लैक करेंगे बीस नंबर वाले में। तो बड़ा ही बैलेंस पेपर आपका है और बड़ा अच्छा पेपर लगा मुझे देख के कि हाँ सिलेबस को बहुत अच्छे से इन्होंने मैनेज किया हुआ है। तो इसके लिए मुझे अलग से क्लासेस लगानी पड़ेंगी, मजबूरी ये बन गई। पहले मुझे लगा कि आरआरबी के साथ सेट कर दूंगा, ये तो सेट हो जाएगा, लेकिन दिक्कत ये है कि भाई फिर आप हौच-पौच नहीं चाहता मैं, क्योंकि ऐसे मौके बार बार नहीं मिलते हैं। भले ही मुझे तीन क्लास लेनी पड़े अलग अलग, चलेगा, एएलपी की अलग चल रही है, जेई की अलग चलेगी और इसका अलग चलेगा, क्योंकि तीनों का अब मैं वो बोल दूं कि यहां से कर लो वहां से कर लो तो आप कंफ्यूज होगे यार दोस्त। मैं ये चाहता हूं कि ऐसा ना हो, तो इसलिए मैं तीन क्लास लगा दूंगा, तीन क्लास चलेंगी आपकी प्रॉपरली ऐप पर डेली बेसिस पे, ठीक है। तो आइए वापस आते हैं यहाँ पर। तो क्या देखा आपने यहाँ पर कि पहला आपका टॉपिक हो गया फिजिक्स फंडामेंटल, ठीक है, बेसिक साइंस एंड इंजीनियरिंग में। तो फिजिक्स फंडामेंटल में आपका ये पूरा हो गया, गॉट इट, ये पूरा हो गया। फिर आपका क्या दिया हुआ है, इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म, इसके अंदर पूरा उन्होंने डिटेल में पढ़ाया हुआ है। अब देखो इलेक्ट्रिसिटी मैंने पढ़ा रखा है, ऐसा नहीं है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा चीजें उन्होंने अलग कर दी है। कैसे, यहाँ पे बात हो रही है इलेक्ट्रिक चार्ज की, फिर फील्ड की बात हो रही है, यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होता है उसकी बात उन्होंने की है। जनरली हम ये बात नहीं करते अपने टेक्निकल सब्जेक्ट्स में, लेकिन यहाँ पे बात हुई है क्योंकि ये फिजिक्स का पार्ट है। फिर दिया हुआ है इंटेंसिटी, इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या होती है, फिर आपका इलेक्ट्रिक पोटेंशियल पूछा गया है, पोटेंशियल डिफरेंस पूछा गया है। फिर सिंपल इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होती है, conductor, non conductor, insulator, Ohm's law की लिमिटेशंस, रेजिस्टेंस दिया हुआ है आपको, सीरीज पैरेलल में सर्किट आपका specific resistance, relation between electric potential energy and power, Ampere law क्या होता है उसके बारे में पूछा गया है, magnetic force on moving charge particles जो कि आप जानते हैं लॉरेंट्स फोर्स होता है आपका, F equal to Q V B होता है आपका, साइन थीटा या बिल साइन थीटा आपका होता है, ठीक है। फिर आपका लॉन्ग स्ट्रेट जो आपका कंडक्टर होता है उसकी हम बात करेंगे, वहां पे आपका बायो सावर्ट लॉ आता है, ये सब बातें हम करते हैं वहां पर डिटेल में। फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है, फैराडेज लॉ है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फ्लक्स है, मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक इंडक्शन, ये सब पूरा, यानी कि यहां से लेके यहां तक का पूरा ये पार्ट आपका हो गया पार्ट टू। इलेक्ट्रिसिटी वाला पार्ट में इन्होंने काफी कुछ ऐसा दिया हुआ है जो कि हमको कवर करना पड़ेगा अलग से, ना ही ये आप आरआरबी जेई में देखो क्या बोला मैंने, कुछ पार्ट आपको मिलेगा जैसे फैराडे लॉ हो गया, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन हो गया। अब लेकिन वही है ना कि फिर आधा इधर आधा उधर नहीं करना मेरे को इस बार यार, क्योंकि ऐसे मौके बार बार नहीं मिलते। भले मुझे एक्स्ट्रा क्लास लेनी पड़ेगी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप भी तो क्लियर रहोगे ना कि हाँ यार ये इसमें है, ये इसमें है, ये इसमें है, तीनों अलग अलग चल रहे हैं। नेक्स्ट बात आती है आपकी क्या, अब देखो इन्होंने कितना बदमाशी की है। अब ये नेक्स्ट आपका ये पार्ट वन हो गया, ये पार्ट टू हो गया, अब ये पार्ट थ्री आपका है। देखो ये आपका पार्ट थ्री है, देखो ध्यान से कितना बेहतरीन उन्होंने दिया हुआ है। पार्ट थ्री आपका क्या दिया हुआ है, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड मेजरमेंट्स। तो इंस्ट्रूमेंटेशन वाले भी यहाँ पे फायदेमंद हो गए। बेसिक इलेक्ट्रॉनिक दिया हुआ है, डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक दिया हुआ है, अब इसके अंदर क्या पढ़ना है ये नहीं दिया इन्होंने, ये बड़ी समस्या है। अगर आप देखोगे ना सिलेबस जो आपका किसका है, आरआरबी जेई का, वहाँ पे अगर बात करूँ मैं तो डीसीएन जो होता है वो कंप्यूटर में आ गया, नेटवर्किंग में आ गया। सी लैंग्वेज आपका नहीं दिया हुआ है तो कहीं ना कहीं आपका लिनक्स ये ऑपरेटिंग सिस्टम वो अलग हो जाता है, तो वो नहीं दिया है, बस हो गया। बाकी आपको सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ उन्होंने। देखो कैसे, इलेक्ट्रॉनिक्स बेसिक आपका डिजिटल हो गया, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस एंड सर्किट आपका दिया हुआ है, एलआईसी जो बोला गया है एलआईसी यहाँ पे नहीं दिया हुआ है नाम, तो एलआईसी को हम लोग अवॉइड कर सकते हैं, ओपैम वगैरह जो भी आपका है वो। माइक्रो कंट्रोलर, माइक्रो प्रोसेसर, बस एक लाइन लिख दी है उन्होंने, वहाँ पूरा डिटेल में उन्होंने दिया हुआ है, अगर आपने देखा होगा तो। बाकी जो फिजिक्स वाले हैं वो आप परेशान ना हो, बाकी जो सीएस वाले हैं आप परेशान ना हो, आप ये सिलेबस देखो अच्छे से, ये सब कवर होगा, डोंट वरी, ठीक है। फिर आपका आता है इलेक्ट्रॉनिक मेजरमेंट, फिर आपका इलेक्ट्रॉनिक मेजरमेंट को उन्होंने थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया है, जैसे मेजरिंग सिस्टम डिट्टो वही उन्होंने उठा ले लिया है। Principles, range extension methods, cathode ray oscilloscope, LCD, LED panel, transducer आपका। अब इसमें कितना पढ़ना है, कितना नहीं पढ़ना है, किस लेवल तक पढ़ना है, क्योंकि आने कितना वाला है, सिर्फ 35 नंबर का, और इसमें सिलेबस इतना दिया हुआ है। मुझे लग रहा है 35 टॉपिक भी होंगे, अगर मैं काउंट कर लूँगा तो ऑलमोस्ट होंगे, क्या पता। तो ये तरीका हो जाता है। यहाँ मुझे यहाँ समझना पड़ेगा इसको, तो मुझे यहाँ पे 3-4 फोल्डर बनाने पड़ेंगे और सबको अलग अलग तरीके से समझाना पड़ेगा आपको, ठीक है दोस्तों। ये आपका सिलेबस है, ये आपका ऑफिशियल सिलेबस है, और यहाँ पे हम जो टारगेट करने वाले हैं कितना, 20 कंप्यूटर, 20 आपका मैथ और 35 आपका जो बेसिक साइंस इंजीनियरिंग आपका है, यानी कि टोटल 75 का हम प्लान करने वाले हैं। और उम्मीद करते हैं कि मैथ में भी जो मैंने आपसे बोला है कि मैथ में ये जो पार्ट आपके हैं ये आप ऑलरेडी जानते हैं, ये आपको पहले से पता होता है, लेकिन मैं उसमें भी आपकी हेल्प करूँगा पूरी, जितना भी हो सकेगा जैसा भी होगा, ठीक है दोस्त। कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई तकलीफ? तो ये आपका सिलेबस हो गया। इस सिलेबस को प्रिंट आउट निकाल लेना दोस्त, आपको मिला है, मैंने ऑलरेडी ग्रुप पे भेज रखा है, टेलीग्राम का जो ग्रुप है मैंने वहां भेज दिया है सिलेबस, वहां पे आप इसको आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है। यूट्यूब पर क्लास आपकी चलेंगी, लेकिन वही मैंने आपसे कहा है कि जब एग्जाम आपका पास आने वाला होगा तभी आपकी प्रैक्टिस मोड सब कुछ चलेगा, आपका कोई दिक्कत की बात नहीं रहेगी, स्पेशली इसके लिए। लेकिन अब हम बात करने वाले हैं कि ये कोर्स जो मैं लॉन्च करने वाला हूं स्पेशली फॉर आरआरबी जे, आपका जो ग्रेड टेक्नीशियन ग्रेड आपका वन है सिग्नल के लिए, अलग से मैंने वो कोर्स क्रिएट कर दिया है, आपको ऐप पे मिल जाएगा। अब इसमें कुछ चेंजेस आ गए हैं। क्या चेंजेस आए हैं? अब ये जो बात मैं करने वाला हूं आगे, ये सिर्फ जो पेड मेंबर्स जो पेड कोर्स में इंटरेस्टेड हैं वही देखें, बाकी जो इंटरेस्टेड नहीं है आप जा सकते हैं, क्योंकि आपका समय बर्बाद ना हो, इसलिए मैं चाहता हूं कि आप आराम से एंजॉय करिए, और हो सके तो आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि देखिए शेयर करेंगे आप तो कहीं ना कहीं जो स्टूडेंट्स की डिमांड होती है, कई बार क्या होता है कि वो बहुत लेट ज्वाइन करते हैं, उनको फिर बाद में तकलीफ होती है। तो मैं भी चाहता नहीं कि उनको तकलीफ हो, वो टाइम से ज्वाइन कर लें कोर्स और आपका प्रॉपरली क्लास चलेगी जैसा भी है जो भी है। ग्यारह तारीख को आपका ये बैच स्टार्ट होने वाला है। ओरिएंटेशन क्लास प्रॉपर आपकी आ जाएगी, कैसे आपका क्लास होने वाला है, क्या क्या कैसे होने वाली है, क्योंकि देखिए जो मुझे फॉलो करते हैं, खासकर जो बीटेक डिप्लोमा वाले इलेक्ट्रॉनिक्स वाले हैं मुझे जानते हैं। अब जो बीएससी वाले स्टूडेंट्स मुझे जो पहली बार मुझे फॉलो करने वाले हैं, जो पहले भी फॉलो मुझे कर चुके हैं, ऐसा नहीं है, तो कहीं ना कहीं उनको भी मुझसे थोड़ा सा एक इंटरेक्शन होना जरूरी है, तो प्रॉपर तरीके से हम लोग इंटरेक्शन करेंगे, जो भी चीजें रहेंगी वो बात करेंगे हम लोग, ठीक है। आइए बात करते हैं इसके बारे में कि भाई जो आपका कोर्स है वो कैसे हम प्लान करने वाले हैं। बाकी डीवी वगैरह आपका जो है उसको याद रखिएगा आप लोग, डीवी आपका प्रॉपरली ढंग से अच्छे से करना है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और आपका जो नंबर ऑफ जो रहेंगे कैंडिडेट्स वो सेम रहेंगे, उसमें कोई चेंज नहीं रहेगा, ठीक है। बाकी ये आपका रहा। अच्छा एक और चीज रखना, यहाँ पे जो कई लोग पूछते हैं कि मीडियम ऑफ एग्जामिनेशन क्या होता है, तो आपका इंग्लिश तो कंपलसरी रहता ही रहता है, बाकी आपकी लोकल लैंग्वेज जो है उसको आप देख सकते हैं। तो आपकी दो लैंग्वेज रहेंगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों रहेगा। यहाँ साफ साफ दिया हुआ है CBT question will be displayed in the language opted and in English, यानी कि जो ऑप्ट करेंगे आप फॉर्म भरते समय हिंदी वो तो रहेगा ही रहेगा, साथ में इंग्लिश तो आपका बाय डिफॉल्ट रहेगा ही रहेगा। जैसे आप मराठी हैं, गुजराती हैं, बंगाली हैं, तो बंगाली आपका तो रहेगा ही रहेगा, मतलब सॉरी इंग्लिश तो रहेगा ही रहेगा। अगर आपने बंगाली चूज कर लिया तो बंगाली और इंग्लिश दोनों रहेगा। यहाँ पर उन्होंने दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पर उन्होंने साफ साफ लिखा हुआ है। इन केस अगर आपको डाउट रहता है तो नंबर मैंने दिया हुआ है आपका, हेल्पलाइन नंबर मैंने नहीं दिया हुआ है, ये दिया हुआ है उन्होंने आपके रेलवे वालों ने, तो इसको आप नोट कर लीजिएगा। नंबर कहाँ गया दोस्त, ये रहा नंबर आपका, इसको आप नोट कर लीजिएगा, तो वहां भी इसको आप पूछ सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। चलिए अब आगे बात करते हैं कि भाई जो कोर्स मैंने क्रिएट कर दिया है, लॉन्च कर दिया है, तो ये कोर्स आपको कैसे मिलने वाला है और ग्यारह को इसका ओरिएंटेशन क्लास आपका आएगा और जो भी रहेगा आपको टाइमिंग वगैरह सब कुछ वहां पे शेयर किया जाएगा और सिलेबस कब तक हो जाएगा, क्या क्या इसमें पॉसिबिलिटी रहेंगी, ईच एंड एवरीथिंग आपको वहां पे फिर से एक्सप्लेन किया जाएगा अच्छे से। क्यों कर रहा हूं, कारण यही है क्योंकि डेट जो बोली गई थी वही हुआ है। यहाँ भी मामला कुछ वैसा ही रहेगा, अक्टूबर दिसंबर यानी नवंबर दिसंबर दिसंबर तक तो चांसेस रहेंगे पूरे ही पूरे, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। चलिए तो करना क्या है आपको, आपको ये जो QuTech Ratnesh Pandey बहुत ही प्यारा आपका ऐप है, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। इसको इंस्टॉल करेंगे तो यहाँ पे नंबर मेल आईडी आप इसमें क्या कर रजिस्टर कर लेंगे। फिर कुछ आपको ऐसा इंटरफेस दिखेगा, पेड कोर्स के लिए पेमेंट कैसे करें, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको वीडियो मिलेगा, वो भी आप देख लेना, देखना हो तो। बाकी इसको भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे पेड कोर्सेस हैं, जैसे आप पेड कोर्स में जाएंगे तो कुछ ऐसा आपको यहाँ पर मिलेगा, RRB combo ALP plus JE, RRB JE अलग से, आपका आरआरबी एएलपी अलग से है, फिर RRB Technician Grade 1 आपका यहाँ पर दिखेगा आपको। ऊपर आपको कॉम्बो तीन दिखेंगे, एक आपका ग्रेडियंट, ग्रेडियंट ग्रेडियंट आपका जो जो है ना आपका टेक्नीशियन ग्रेड वन, आपका एएलपी और जेई, ये तीनों कॉम्बो हैं, फिर दो कॉम्बो है, फिर दो कॉम्बो ऐसे दिए हुए हैं। तो यहाँ पे जब क्लिक करेंगे आप ज्वाइन पे या कहीं भी क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिख के आएगा this option is not available, तो आप परेशान हो जाएंगे, हैरान हो जाएंगे। तो आपको हैरान परेशान नहीं होना है। मैंने क्या बोला आपको, आपको यहाँ पे क्लिक करना है, क्योंकि पेमेंट यहाँ से आप नहीं कर पाओगे, क्योंकि पेमेंट का यहाँ पर दिक्कत है। जैसे मैंने आपसे कहा कि यहाँ पे जो ये ऑप्शंस ज्वाइन लिखा हुआ है ये डिसेबल हो चुका है ड्यू टू गूगल पॉलिसीज, इस वजह से मुझे ये बताना पड़ रहा है और मैं हर एक वीडियो में आपको ये एक्सप्लेन करता हूँ। जो मुझे डेली फॉलो करते हैं उनको तो याद हो गया होगा कि पेमेंट कैसे करना है, लेकिन जो नए हैं, क्योंकि भाई ऑनलाइन दुनिया है, वर्चुअल दुनिया है, कौन कब ये वीडियो देखने वाला है ना मैं जानता हूं ना आप जानते हैं, ठीक है। तो ये आपका कहानी है। जब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको मिल जाएगा। इन केस अगर आपको नहीं मिलता है, आप परेशान ना हो, क्या करना है आपको, पीडीएफ में जाना है। आपने कोर्स देखा, कोर्स में ज्वाइन नहीं हो पाए, कोई बात नहीं, वापस आइए। वापस कहाँ आना आपको है, आपको आना है पीडीएफ में। कहाँ आना है दोस्त आपका, ये देखो आपका यहाँ पर जैसे पेड कोर्स लिखा है ना दोस्त, यहाँ पे देखो, तो यहाँ पे नीचे ही आपको मिलेगा पीडीएफ का लोगो बना हुआ है, ई बुक का ये बना हुआ है। यहाँ पे जाएंगे तो आपको मिलेगा payment link for the paid courses. जो कोर्स आपके चल रहे हैं वहां पे आपको पेमेंट लिंक मिल जाएगा। और जैसे इस पे क्लिक करेंगे कुछ आपको ऐसा इंटरफेस दिखेगा, payment link for courses. So जो पहला कोर्स दिया हुआ है, बहुत ध्यान समझिएगा, बहुत ही जरूरी है ये वीडियो, खासकर आपके जब कोर्स आपको लेना चाहते हैं तो। जो पहला आपका है RRB combo technician grade one, JE और एएलपी, जो तीनों की तैयारी कर रहे हैं, आपका जो प्राइस है वो थ्री ट्रिपल नाइन है विद डिस्काउंट। आपको कोई भी कूपन कोड नहीं लगाना है, आपको ये कोर्स मिल जाएगा। कई स्टूडेंट्स ने क्या कर दिया है, कई स्टूडेंट ने आरआरबी जेई और एएलपी का कॉम्बो लिया हुआ है, यानी कि ये वाला थर्ड वाला उन्होंने पे किया है थ्री फोर डबल नाइन। अब उनको दिक्कत हो जाएगी क्योंकि भाई कहीं ना कहीं टेक्नीशियन ग्रेड वन मैंने आपसे कहा था कि अगर सिलेबस क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा चेंज हो गया है तो मुझे क्लास अलग से लगानी पड़ेगी, ये मजबूरी बन गई। अगर जेई वाले क्लास से ही काम बन जाता कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन यहाँ पे मुझे एनी how अलग करना ही पड़ेगा, नहीं तो आप भी कंफ्यूज जाओगे। तो क्या करना है आपको, आपको कुछ नहीं करना है, जो भी आपका डिफरेंस अमाउंट है, मैंने बात की टीम से तो उन्होंने बोला कि सर ये कर सकते हैं, तो मैंने कहा कि भाई स्टूडेंट्स हैं बेचारे कैसे मैनेज करेंगे वो, तो जो डिफरेंस अमाउंट आपका दिया हुआ है आप उसको पे कर सकते हैं। कैसे पे करना है, कहाँ पे करना है, मैंने आपको व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है eight four double one nine two six nine eight six, ठीक है, ये नंबर आपका दिया हुआ है, तो आप मुझे व्हाट्सएप कर दीजिएगा। जो भी रहेगा कैसे पेमेंट करना है मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। ये उनके लिए था जो बीटेक डिप्लोमा ऑलरेडी जिन्होंने टेक्निकल से किया हुआ है और जिन्होंने आरआरबी, जेई, एएलपी और ग्रेड वन तीनों की तैयारी करनी है, तो मात्र आपका थ्री ट्रिपल नाइन में है, तीनों कोर्स आपका अलग अलग क्लास चलेगा। मैं फिर से बोल रहा हूं, ये ऐसा नहीं है कि एक कोर्स में ही मैंने सब मिला दिया, तीनों फोल्डर आपको दिखेंगे अलग से, एएलपी का अलग, जेई का अलग और आपका टेक्नीशियन ग्रेड वन का अलग। और यहाँ पे याद रखिए एएलपी और टेक्नीशियन ग्रेड वन का फॉर्म आ चुका है, इनका तो एग्जाम आपका इस साल के अंत तक हो ही जाएगा। जेई का आपका मई जून तक आएगा, उसका एग्जाम जाएगा नेक्स्ट ईयर तक आपका जाएगा, तो इसलिए ध्यान रखिए इन चीजों को भी माइंड रखना है। दूसरी बात आती है कि जो सिर्फ और सिर्फ टेक्नीशियन ग्रेड वन और जेई देना चाहता है, टेक्नीशियन ग्रेड वन आपका और जेई देना चाहता है, यानी एएलपी में वो एलिजिबल नहीं है आंखों की वजह से या कुछ और भी इशूज हैं, तो आपका जो प्राइस है वो है थ्री फोर डबल नाइन। तो आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप आराम से ज्वाइन कर सकते हैं, आपको ज्वाइन का ऑप्शन मिल जाएगा तुरंत बिना किसी दिक्कत के, ठीक है। अच्छा, जिसका एएलपी जेई है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब ये तो कॉम्बो हो गए, मान लो जिसको सिर्फ जेई करना है उसका अलग कोर्स डिजाइन है, जिसको सिर्फ टेक्नीशियन ग्रेड वन करना है, जैसे फिजिक्स वाले स्टूडेंट बोलेंगे सर हमको तो ना हम एएलपी में एलिजिबल हैं ना जेई में एलिजिबल हैं, तो हम क्या करें, तो आपके लिए कोर्स यहाँ पे दिया हुआ है। ये देखिए आपका बहुत प्यारा सा सिक्स नंबर पे आप जाएंगे तो यहाँ पे दिखा हुआ है Two four double nine only with discounted price आपका है ये पहले से, ठीक है। ये डिस्काउंट प्राइस में पहले से आपका दिया हुआ है टू फोर डबल नाइन, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ये मिल जाएगा सेपरेटली, आपको कुछ भी कम्बो वम्बो नहीं लेना है आपका, ठीक है। तो सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसे ही आप जाएंगे ना इस लिंक पे तो आपको सब मिल जाएगा। Payment link for paid course, तो जब यहाँ जाएंगे तो आपका जो प्राइस है सिंगल कोर्स का टू फोर डबल नाइन है, बाकी जिसको कॉम्बो में लेना है वो ले सकता है। मैंने यहाँ पे सब डिटेल में लिख रखा है अच्छे से कि किसमें क्या आपको मिलेगा। Technician grade one JE ALP, यहाँ पे क्या दिया है टेक्नीशियन प्लस जेई आपका, यहाँ क्या दिया है एएलपी प्लस जेई, फिर अलग से आपका है सिर्फ जेई का, सिर्फ एएलपी का, सिर्फ टेक्नीशियन का अलग अलग से आपका दिया हुआ है यहाँ पर, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बाकी जो ऑलरेडी मेरे सब्सक्राइबर है, जो पहले से जिन्होंने कोर्स कोर्स ज्वाइन किए हुए हैं, मैं टीम से बात करता हूं कि आपको कुछ एक्स्ट्रा चीजें दी जाएं। बाकी जो भी रहेगा आप मुझे व्हाट्सअप कर दीजिएगा। जो ऑलरेडी पेड कोर्स मेरा ज्वाइन कर चुके हैं पिछले कुछ एग्जाम्स के लिए, तो देखेंगे, लेट्स सी. बाकी मास्टर कोर्स आपका है जिसमें आप सभी कुछ एक्सेस कर सकते हैं, उसमें कोई बाउंडेशन नहीं आपको रहती है। आपका जीडीसी डिपार्टमेंटल आपका एग्जाम चल रहा है, उनके लिए भी हम कुछ प्लान कर रहे हैं कि भाई कहीं ना कहीं ओपन में भी वो फॉर्म फिल करने वाले हैं, ठीक है। भाई कोई भी दिक्कत, कोई भी डाउट है, ये नंबर दिया हुआ है। डाउट कौन से कि अगर आपने बोला कि सर मुझे आरआरबी कौन सा फिल करना है, तो मेरी तरफ से आपको जवाब नहीं मिलेगा, आपको मायूसी होगी, आपको भी, मुझे भी तकलीफ होगी, क्योंकि किसी ने मुझसे पूछा तो मैं बिना बताए रह नहीं पाता। मैं उस चीज़ का एक्सपर्ट नहीं हूँ। आपको बहुत सारे टीचर, बहुत सारी फैकल्टीज, बहुत सारे एजुकेटर ऐसे हैं जो आपको बताते हैं कि कौन सा आरआरबी बेटर है, कौन सा बेटर नहीं है। वो इस चीज़ में एक्सपर्ट हैं, उनका काम यही है, तो वो अच्छे से एक्सपर्टीज कर पाते हैं आपको, और मैं यही करता हूं कि आप उनको ही फॉलो करिएगा, ठीक है। पहला ये। दूसरा, कट ऑफ के बारे में मुझे जानकारी बिल्कुल नहीं होती है, तो कट ऑफ के बारे में मुझे मैसेज करिएगा। बाकी एलिजिबिलिटी मैंने सब बता रखा है आपको। इनकेस इसके अलावा कोई आपको जेन्युइन डाउट होता है, कोई दिक्कत होती है, कोई प्रॉब्लम होती है, तो आप बताइएगा, आपका मोस्ट वेलकम है, मैं आपको रिस्पॉन्स करूंगा बहुत अच्छे से, बहुत डिटेल में, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ तक? ग्रेट, बहुत बढ़िया। आइए बात करते हैं आगे फिर नेक्स्ट आपका। बाकी पीडीएफ जो भी है आपका, देखिए क्या बोला मैंने आपका यहाँ पर कि कोर्स की जो पेड की क्वेरीज होती हैं, जैसे कि आप मुझसे मैसेज करने वाले हैं, उससे पहले मैंने यहाँ पे दे रखा है क्या कोर्स का ड्यूरेशन क्या होगा आपका। मान चलिए कि आपका अगर अक्टूबर नवंबर चल रहा है तो मैं ट्राई करूंगा कि आपका ये जो सिलेबस है इसको मैं एनी हाउ पहले खत्म कर दूं। मान चलिए कि आपका जुलाई अगस्त तक वो ओरिएंटेशन आपको बताऊंगा मैं, जो आपका ओरिएंटेशन क्लास होगा तो वहां पे मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा इसको अच्छे से। बाइलिंगुअल पूरा प्रयास किया जाएगा, इंग्लिश तो रहेगा ही रहेगा, हिंदी में भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन याद रखिए कंप्यूटर कुछ पार्ट ऐसे होते हैं जो इंग्लिश में ही मजा आते हैं, उसको हिंदी में कोई मतलब बनता नहीं है। अगर आपको दिक्कत रहेगी तो भी हम उसको ट्राई करेंगे हिंदी में करने का। पीडीएफ आपको मिलती है, क्लास के साथ ही मिलती है, क्लास के साथ आपका अटैच रहता है, कोई दिक्कत नहीं है। फुल थ्योरी कोर्स आपका होगा। अगर आपको ई नहीं आता है तो आपको ई मैं सिखाऊंगा अच्छे से डिटेल में, शुरू से लेके एडवांस तक पूरा। क्रैश और प्रैक्टिस बैच भी आपका टाइम टू टाइम आपका आता रहेगा। ये जो फीस दी है वो वन ईयर की वैलिडिटी है, वन ईयर की पूरी, वन ईयर पूरा रहेगा आपका वैलिडिटी, याद रखिएगा इस चीज का, ठीक है। और टू फोर डबल नाइन है आपका सिर्फ और सिर्फ टेक्नीशियन ग्रेड वन का, two four double nine rupees only, ठीक है, याद रखिए इस चीज को, क्योंकि ये भी आप मिस कर जाएंगे तो क्या करेंगे।
लाइव आपका क्लास होता है प्रॉपरली, फिर आपको वो रिकॉर्डेड क्लास अवेलेबल हो जाती है। डिजिटल बोर्ड आप देख ही रहे हैं, इसमें कोई दिक्कत बात नहीं है। सेपरेट आपका टेलीग्राम ग्रुप होता है, डाउट क्लियरिंग फैसिलिटी आपको अवेलेबल रहती है। नंबर जो दिया हुआ है वहां पे आपको डाउट अगर आता है तो आप तुरंत पूछ सकते हैं, आपका मोस्ट वेलकम है। एंड्रॉयड और पीसी में चलेगा, पीसी यानी कि कंप्यूटर लैपटॉप में आपका चल सकता है। अगर आपको सीख देखना है तो आप मुझे बताइएगा, मैं आपको वेबसाइट का लिंक दे दूंगा। इस वीडियो के नीचे भी आपको लिंक मिल जाएगा इन कोर्सेज का, आप आराम से एंजॉय कर सकते हैं, आप देख सकते हैं। अगेन मैं फिर से बोल रहा हूँ, कॉम्बोज उनके लिए हैं जो बीटेक डिप्लोमा वाले हैं, जो कई सारे एग्जाम तैयारी कर रहे हैं। बीएससी वाले और सीएस वाले, अगर आपको सिर्फ यही करना है तो इसका कोर्स अलग से है, ठीक है, उसको आप ध्यान रखिएगा। आगे बात करते हैं आपका दोस्त, नेक्स्ट क्या है आपका कि जो भी डिटेल है आपका ये आपका दिया हुआ है, आप यहाँ पे मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के, बिना किसी समस्या के, ठीक है। और कोई भी दिक्कत होगी मैं आपको टाइम टाइम पर बताता रहूंगा हर एक अपडेट, ठीक है। और उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो में जो भी मैंने बताया आपको सब कुछ समझ में आया होगा, बिना किसी दिक्कत के, बिना किसी समस्या के, और कहीं कोई आपका डाउट नहीं रहा होगा। इनकेस अगर डाउट रहता है तो आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं, आपका मोस्ट वेलकम है। और जेन्युइन आपका डाउट होना चाहिए तो मजा आता है, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आपका जो एटीट्यूड है किसी भी एग्जाम के लिए एकदम प्रॉपर रहे, क्योंकि टाइम पास नहीं चल रहा है यहाँ पे यार, ठीक है दोस्त, यहाँ टाइम पास नहीं चल रहा है। ये वैकेंसीज आपको बहुत कम मिलती हैं, खासकर मैं बात करूँ अगर तो बीएससी वालों के लिए तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, तो इसलिए आप लोग अच्छे से प्रॉपरली फुल मूड बना के ढंग से सब कुछ देख ताक लीजिए, सिलेबस देख लीजिए प्रॉपरली। बाकी आपका डेमो के लिए क्लासेस आपको यूट्यूब पे अपलोड कर दी जाएंगी ताकि आप डिसाइड कर सको, ठीक है। Take your take your time, आराम से, कोई जल्दबाजी नहीं है। जब डेमो देख लेना आप, फुल्ली सेटिस्फाई हो जाना आप, तभी आप ज्वाइन करना, ऐसा कोई कंपल्सन नहीं है, ठीक है। चलिए, thank you so much guys, have a great day. बाकी इस वीडियो को जितना हो सके आप शेयर कर दीजिएगा। रात में ऑलमोस्ट आपका ग्यारह बारह बज रहा होगा, ग्यारह साढ़े ग्यारह कुछ बज रहा है, ठीक है, क्योंकि ये बहुत लगातार मेरे पास मैसेज आना शुरू हो गए, क्योंकि देखिए नौ को डेट थी आने की, आज ही डाल दी इन्होंने, तो मैंने कहा कि यार जरूरी है ये चीज़ करना, तो इसलिए फटाफट मैंने कहा कि भाई चलो प्रॉपरली देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं, कैसे आपकी चीज़ें हैं। होपफुली आपको सिलेबस भी बहुत अच्छे समझ में आया होगा, ठीक है। तो ऐसे ही आप पढ़ाई करते रहिए और सिलेक्शन लेते रहिए। पढ़ाई करते रहिए का मजा तब आता है जब सिलेक्शन हो आपका। और चौबीस आपका बहुत ही गोल्डन एक सुनहरा अवसर है जिसको आप अच्छे से एंजॉय करिए। कोई भी दिक्कत है, कोई भी समस्या है, फील फ्री टू आस्क। जय हिंद, जय भारत। ध्यान रखिए अपना, हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए। कहीं भी कोई दिक्कत हो please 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 feel free to ask. Again मैंने आपसे कहा है, ठीक है। बाय बाय, ध्यान रखिए अपना, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।